तो आज के video में हम बताएंगे Dhan Trading View से कैसे आप Limit Order को क्रिएट कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Limit Order को क्रिएट करना कोई भी स्टॉक बाई और सेल करने का, और ज़्यादातर सही स्टॉक चुनने के लिए ये Limit Order बहुत ही काम और हेल्पफुल है। तो TRADING VIEW के साथ आप इजीली Limit Order को लगा सकते हैं कोई भी स्टॉक बाई और सेल करने पे। अरे दोस्तों, ये प्रोसेस को कैसे करना है, ये टूल्स को यूज़ कैसे करना है, वो मैं पूरा ये video के अंदर बताऊँगा। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। सबसे पहले बताता हूँ, जिसके पास अभी धन अकाउंट नहीं है तो video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे अकाउंट ओपन का लिंक है, जल्दी से जाओ अकाउंट को ओपन कर लो। अकाउंट ओपन करने के बाद आपको खोलना है T B dot Dhan dot को। ये वेबसाइट खोलोगे तो TRADING VIEW के साथ आप अपना स्टॉक को एनालिसिस कर सकते हैं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर दोस्तों मान के चलो किसी भी एक स्टॉक को हम बाई करेंगे तो उससे कैसे करेंगे, तो सिंपल मैं येस बैंक के ऊपर क्लिक कर दिया। मान के चलो हम येस बैंक के ऊपर स्टॉप लिमिट को लगाएंगे, तो सबसे पहले बता देता हूँ ये Limit Order क्या है। देखो Limit Order वही है अगर आप स्पेसिफिक, आ, जो स्टॉक को स्पेसिफिक प्राइस में खरीदना चाहते हो, अगर स्पेसिफिक बाई और स्पेसिफिक सेल पे खरीदना चाहते हो। मान के चलो अभी जो स्टॉक का प्राइस है तेरह रुपये, आप चाहते हो ये जो स्टॉक का प्राइस है जब बारह रुपये तीस पैसे पे आ जाए तो ये मेरा जो स्पेसिफिक जो है वो हिट हो जाएगा और मेरा स्टॉक बाई हो जाएगा। ऐसे करके आप सेम प्रोसेस से सेल भी कर सकते हो। जैसे आप, आप सोचो आपका जो स्टॉक है, स्टॉक है वो चौदह रुपये पंद्रह पैसे पे आ जाए मान के चलो, तो आपका जो स्टॉक है वो ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। तो इसके ऊपर Limit Order और स्टॉप लिमिट बहुत ही काम करते हैं। तो, तो मैं सबसे पहले एग्जांपल के साथ बताऊं, जै-, जैसे मान के चलो मैं येस बैंक का जो स्टॉक है वो खरीदना चाहता हूं, तो येस बैंक स्टॉक के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करोगे इसमें देखो दो एरो का सिंबल है, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे दो ऑप्शन है, एक होता है सेल, एक होता है बाई। तो जैसे मैं स्टॉक को बाई करना चाहता हूँ Limit Order के साथ, तो इसको क्या करना है, बाई के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक की जगह आपको देखो सेकंड वाला ऑप्शन पे लिमिट आ जाएगा, लिमिट ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो मान के चलो अभी जो स्टॉक का प्राइस है वो तेरह रुपये बीस पैसे, मैं चाहता हूँ ये जो स्टॉक का प्राइस है अगर बारह रुपये, बारह रुपये पैंतीस पैसे पे आ जाए या बारह रुपये भी आ जाए तो ये जो स्टॉक है वो ऑटोमेटिकली मेरा बाई हो जाएगा, मैं बाई करूंगा। तो इसके लिए आपको इसमें चेंज करके बारह रुपये कर देना है। आप कितना स्टॉक लेना चाहते हो, कितना क्वांटिटी का वो चूज़ कर देना है। जैसे मैं एक क्वांटिटी लेना चाहता हूँ तो मैं एक चूज़ कर दिया। अभी बाई वन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो जो स्टॉक है वो बाई हो गया है। सेम प्रोसेस से आप सेल भी कर सकते हैं। जैसे सेल के ऊपर क्लिक कर दिया, अभी चाहता हूँ मैं जो स्टॉक है, अभी जो स्टॉक का प्राइस जो, जो चल रहा है वो तेरह रुपये बीस पैसे, मैं चाहता हूँ ये जो प्राइस जब तेरह रुपये मतलब चौदह रुपये आ जाएगा तो मेरा जो स्टॉक है वो ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा और ऑटोमेटिकली मेरा सेल, सेल प्राइस के ऊपर हो जाएगा। तो ऐसे करके अपने हिसाब से प्राइस लगा सकते हैं और इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। ये गया एक तरीका। दूसरा जो तरीका है वो होता है एकदम इंस्टेंट, आप ग्राफ के द्वारा भी कोई भी स्टॉक पे Limit Order लगा सकते हैं। जैसे आपको क्या करना है, ऊपर में जो सेटिंग वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे आप देखोगे इधर पे ट्रेडिंग वाला ऑप्शन है और इसमें इंस्टेंट ऑर्डर प्लेसमेंट करके ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे देखो आपके सामने इंस्टेंट ऑर्डर क्लिक करने के बाद इससे ऐसा वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले इधर पे जो एक है इसके ऊपर क्लिक करो और आप कितना क्वांटिटी स्टॉक लेना चाहते हो, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ऐसे करके जैसे मैं एक लेना चाहता हूँ तो एक के ऊपर क्लिक किया।
क्लिक करने के बाद आपको लगता है अगर ग्राफ जो है चौदह रुपये पे आ जाए तो मैं ऑटोमेटिकली सेल मैं कर दूंगा, ठीक है। तो आपको क्या क्या करना है, ये चौदह रुपये पे प्लस वाला आइकॉन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे ऊपर में देखो सेल लिमिट है और बाई लिमिट है, दो लिमिट है। तो आप जिसके हिसाब से स्टॉक में आप लगाना चाहते हो, जिसके हिसाब में बाई और सेल करना चाहते हो, वो इस वही ऑप्शन को आपको चूज़ कर लेना है और ऑटोमेटिकली आपको वो है वो सेल और बाई हो जाएगा। एक चीज़ याद रखना है, अगर आपने बाई और सेल कर दिया तो एग्जीक्यूट आपका ऑर्डर होगा कि नहीं होगा ये नहीं पता, लेकिन आपका जो स्टॉक है वो ऑलरेडी वो टाइम पे हिट हो जाएगा और अगर कोई सेलर और कोई बायर अगर वो टाइम पे है तो आपका जो स्टॉक है ऑटोमेटिकली बाई और सेल हो जाएगा। बहुत ही सिंपल तरीका है और बहुत ही अच्छा फीचर्स है जो धन Trading View के साथ आपको फीचर्स मिल रहा है। तो दोस्तों ये तो तरीका है स्टॉक को बाई और सेल करने का। अदरवाइज आप अगर स्टॉक पे आप इन्वेस्टमेंट कर दिया, कोई भी स्टॉक आपने खरीदा तो उसको अपनी तरफ से मॉडिफाई कर सकते हैं और आपने बाई और जो सेल का जो स्टॉप लॉस है, Limit Order है, वो अपने तरीके से लगा सकते हैं और अपनी तरीके से वो एडिट भी कर सकते हैं, मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो, तो ये ये था वीडियो, बहुत ही अच्छा फीचर्स है। तो वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मेरे चैनल के ऊपर ऑलरेडी बहुत सारा स्टॉक रिलेटेड वीडियो रखा है, तो धन रिलेटेड, तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो वीडियो को देख लो, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल फीचर्स आपके लिए होगा। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो तक के लिए, बाय बाय।